तो hello everyone, welcome to Thakur classes. और Statics से क्वेश्चन बैंक में हमने डिस्कस किया था प्रीवियस क्लास में 2018 का PYQ, ठीक है। तो आज का जो हमारा क्लास है उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे PYQ 2020 और साथ साथ हम लोग डिस्कस करेंगे PYQ 2022, ठीक है। तो दोनों PYQ को हम लोग डिस्कस कर लेंगे। सो पहला जो क्वेश्चन है 2020 में जो आया हुआ है वो क्वेश्चन इस तरह से है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है कि prove that for any system of forces acting on one plane upon a rigid body, ठीक है। मान लीजिए कोई रिजिड बॉडी है, ठीक है, तो सॉरी, तो there is a rigid body, एक कोई रिजिड बॉडी है। तो मैंने बताया था कि रिजिड बॉडी ऐसा बॉडी होता है जिसमें क्या होता है कि इंटर एटॉमिक डिस्टेंस कांस्टेंट होता है, ठीक है। यानी मान लीजिए कि यहाँ पे तीन पार्टिकल है, ठीक है, और तीन पार्टिकल के बीच का जो इंटर पार्टिकल डिस्टेंस होगा, ठीक है, यदि एटम है तो इंटर एटॉमिक होगा, पार्टिकल है तो इंटर पार्टिकल होगा, आ रहा समझ में। तो ये डिस्टेंस क्या होता है, ये डिस्टेंस आपस में कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो इस तरह के बॉडी को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं रिजिड बॉडी, ओके। तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है कि एनी सिस्टम ऑफ फोर्स, मतलब कि मान लीजिए बहुत सारा फोर्स लग रहा है, ठीक है, there are many forces acting on this system, ठीक है, okay, upon a rigid body can be reduced to either single force और सिंगल कपल, ठीक है। इसको हम क्या कर सकते हैं, सिंगल कपल और फोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ऑलरेडी ये क्वेश्चन हमने 2018 वाले में कवर करवाया हुआ था, ठीक है, उसका क्वेश्चन नंबर वन ए है, तो आप वहां पर जाकर इसका सॉल्यूशन देख लीजिए, ठीक है। गेटिंग माय पॉइंट, क्योंकि ये क्वेश्चन ऑलरेडी पहले पुराने वीडियो में कवर हो चुका है 2018 वाले वीडियो में, ठीक है। अगला जो प्रश्न है वो इंपॉर्टेंट है, देखिए क्या कहता है। कहता है कि there are two system of forces P Q R, मतलब दो फोर्स है पी क्यू आर, एक सिस्टम ऑफ फोर्स है पी क्यू आर और अदर सिस्टम ऑफ फोर्स है P dash Q dash R dash, both act alongside B C A C और A B of triangle A B C. तो मान लीजिए कि कोई ट्रायंगल है A B C, let there be a triangle A B C, A B C, और ऐसा दो ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल नहीं है। कितना ट्रायंगल है, दो ट्रायंगल है, जो कि two set of forces, we have two set of forces, first set of forces P Q R, second set of forces P dash Q dash R dash. Clear है। अब यहाँ पे दिया हुआ है कि they are represented alongside B C C A A B, ठीक है। तो देखिए बी सी के अलॉन्ग पी फोर्स लग रहा है, ठीक है, फोर्स क्या है, वेक्टर क्वांटिटी होता है। सी ए के अलॉन्ग क्या है, सी ए के अलॉन्ग आपका लग रहा है फोर्स क्यू, ठीक है, फोर्स क्यू, और ए बी के अलॉन्ग लग रहा है force R, P Q R, ठीक है। सिमिलरली अदर ट्रायंगल के अंदर फोर्स लग रहा है P dash Q dash R dash along B C C A A B. तो बी सी के अलॉन्ग कौन सा फोर्स है, पी डैश, ठीक है, सी ए के अलॉन्ग कौन सा फोर्स है, क्यू डैश, और इसके अलॉन्ग फोर्स कौन सा है, इसके अलॉन्ग है आर डैश। ये क्लियर है भाई, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपको प्रूव करना है कि देयर रिजल्टेंट विल बी, अच्छा कंडीशन क्या दिया, कंडीशन दिया कि their resultant will be parallel, ठीक है, if this equal to this, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। तो क्या कहता है, रिजल्टेंट पैरेलल है, ठीक है। तो कंडीशन यहाँ पे ये भी दिया हुआ है कि इसका रिजल्टेंट पैरेलल है, आर क्या है, पैरेलल है, ठीक है, तो ये आपस में पैरेलल है, गुड।
तो पहले क्या करोगे, सबसे पहले तुम क्या करोगे, तुम्हारे पास तीन फोर्स है, पहले प्रॉब्लम का अप्रोच समझो, प्रॉब्लम का अप्रोच क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करोगे कि तुम फोर्स का पहले ए बी सी, ये जो पहला सेट है, ठीक है, तो पहले वाले सेट में तुम फोर्स का एक्स कंपोनेंट निकाल लोगे, फिर फोर्स का वाई कंपोनेंट निकालोगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जैसे इसका एक्स कंपोनेंट निकालेंगे, इसका एक्स कंपोनेंट, इसका एक्स कंपोनेंट, तीनों का सम निकाल लेंगे। सिमिलरली इन तीनों का वाई कंपोनेंट निकालेंगे और तीनों का सम निकाल लेंगे और फिर उससे हम रिजल्टेंट फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। सेम काम यहाँ पे करना है आपको सेकंड वाले ट्रायंगल के लिए, और फिर क्या कहता है कि दोनों पैरेलल है तो इस कंडीशन को अप्लाई कर देंगे, आपका रिजल्टेंट आ जाएगा, ठीक है। आप देखिए मैंने यही काम किया है। हमने क्या किया, हमने दो ट्रायंगल ले लिया, ठीक है। पहला ट्रायंगल है A B C, A B C, force है पी क्यू आर और P dash Q dash R dash, ठीक है। तो ये क्लियर है। अब इनका जो है if resultant of forces are F R, ठीक है, P F R, then tan theta equal to F R. आप जानते हो ना कि आपने पढ़ा होगा पैरेललोग्राम लॉ के अंदर कि जब कोई फोर्स जो है, ठीक है, किसी फोर्स का जो है एक्स कंपोनेंट है आर एक्स और वाई कंपोनेंट है आर वाई, क्लियर है। तो इस केस में जो टेन थीटा होता है वो कितना होता है, Y component divided by X component, clear है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि हमने मान लिया कि F R is resultant of sorry resultant of forces, okay, और F R X is resultant of क्या कहते हैं एक्स कंपोनेंट ऑफ फोर्सेज, और F R Y is resultant of Y component of forces, clear है। तो टेन थीटा क्या होता है, F sorry Y component by X component, ठीक है, यानी फोर्स का Y component by X component, clear है। ये फॉर्मूला होता है, आपने पढ़ा होगा पैरेललोग्राम रूल में आपने पढ़ा होगा, ठीक है। वेक्टर को जो दो वेक्टर को जो हम जोड़ते हैं उसको जोड़ने का जो पैरेललोग्राम रूल होता है, ठीक है, पी और क्यू को, उसमें आपने पढ़ा होगा ना कि रिजल्टेंट आर जो होता है वो कितना होता है, वो होता है A square plus B square plus two A B cos theta. ये आपने पढ़ा होगा, कोई नई चीज़ तो बता नहीं रहा हूँ आपको, ठीक है, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, ओके। और टेन थीटा कितना होता है, टेन थीटा होता है टेन थीटा, तो इस ट्रायंगल में टेन थीटा कितना होगा बताइए, टेन थीटा होगा Y component by X component, Y component कितना है क्यू, एक्स कंपोनेंट कितना है पी, ठीक है। तो हमेशा याद रखिए कि टेन थीटा की वैल्यू होती है सम ऑफ वाई कंपोनेंट, ठीक है, divided by sum of component along X direction, ये स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है, ठीक है, रिजल्ट होता है, ओके। ऐसे ही टेन थीटा डैश क्या होगा सेकंड वाले सेट ऑफ फोर्स के लिए, P dash Q dash R dash के लिए हमने मान लिया कि एफ आर डैश जो है वो नेट फोर्स है due to P dash Q dash R dash, clear है। तो होगा एफ आर डैश का Y component by F R dash का एक्स कंपोनेंट, ओके। अब यहाँ पे कंडीशन दिया है कि रिजल्टेंट्स आर पैरेलल, ऐसा दिया हुआ है। तो यदि रिजल्टेंट पैरेलल है तो उसका मतलब क्या हुआ कि tan theta equal to tan theta dash होगा, क्लियर है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमको निकालना है एफ आर की वैल्यू, किसकी वैल्यू निकालनी है, एफ आर की value. Next we have to find out F R dash, clear है। और फिर दोनों को हमें क्या करना है, दो सॉरी दोनों दोनों का जो फॉर्मूला है ये देखो यहाँ पे F R F R dash हमें निकालना है, ठीक है। और फिर क्या करना है, फिर उसको इक्वेट कर देना है, ठीक है जी, यही करेंगे हम। देखो यहाँ पे हमने क्या किया, Sum of forces along x direction, ठीक है। तो देखो ये जो बीसी है, बीसी इसका एक्स कंपोनेंट क्या होगा, तो बीसी का जो एक्स कंपोनेंट होगा, ठीक है, वो क्या होगा, इसका कोऑर्डिनेट होगा पी और जीरो, तो एक्स कंपोनेंट पी होगा, वाई कंपोनेंट जीरो होगा, तो बीसी का एक्स कंपोनेंट पी हो गया, ठीक है। अब देखो सी ए का एक्स कंपोनेंट क्या होगा, तो ये सी ए फोर्स है, सी ए फोर्स, तो सी ए फोर्स का एक्स कंपोनेंट निकालने के लिए हम, हम लोग क्या करेंगे, we are using different colour here so that you can't get confuse. तो ये हो गया वाई कंपोनेंट, ओके, और ये इसका हो जाएगा एक्स कंपोनेंट, तो ये इसका एक्स कंपोनेंट हो जाएगा, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो देखो जो सी ए का एक्स कंपोनेंट होगा वो क्या होगा, क्यू कॉस सी, और ये क्या होगा, निगेटिव में होगा, तो देखो यहाँ पे माइनस क्यू कॉस सी आ गया, ठीक है। निगेटिव क्यों है, क्योंकि ये निगेटिव साइड में है, क्लियर है। ऐसे तुम्हें निकालना है किसका, किसका एक्स कंपोनेंट, ए बी का एक्स कंपोनेंट, तो देखो यहाँ पे ए बी है, ये ये ए बी है, ए बी, तो इसका जो एक्स कंपोनेंट होगा इसका ये डायरेक्शन है, ठीक है। ये डायरेक्शन तो क्या करेंगे हम, ये तुम्हारा होगा एक्स डायरेक्शन और ये होगा वाई डायरेक्शन, तो इसका एक्स कंपोनेंट क्या होगा, निगेटिव होगा, और वाई कंपोनेंट भी क्या होगा, निगेटिव होगा, ठीक है जी। तो देखो इसका एक्स कंपोनेंट क्या होगा, तो देखो भाई ये आर है, R make angle B with x axis, तो क्या होगा आर कॉस बी, क्या होगा आर कॉस बी, ओके, तो आर कॉस बी और ये भी निगेटिव हो जाएगा, तो ये भी निगेटिव हो गया। अब हम बात कर रहे हैं वाई कंपोनेंट की, ठीक है। तो देखो बी सी का जो वाई कंपोनेंट है वो क्या है, जीरो है, ठीक है, जीरो है। अब देखो ये जो सी ए है, सी ए, ठीक है, सी ए, इसका जो वाई कंपोनेंट होगा वो पॉजिटिव होगा, वो पॉजिटिव होगा। तो देखो क्यू, ये क्या था, क्यू कॉस सी, तो ये कितना होगा, क्यू साइन सी, तो ये हो जाएगा क्यू साइन सी, तो देखो यहाँ पे कितना हुआ ये क्यू साइन सी, ठीक है, क्यू साइन सी। अब इसका जो वाई कंपोनेंट होगा, इसका वाई कंपोनेंट वो यहाँ पे चला जाएगा, तो ये कंपोनेंट क्या होगा, नेगेटिव होगा, तो कितना होगा ये होगा R cos B, sorry R sine B, तो आर साइन बी ये नेगेटिव हो गया, ये क्लियर है। तो देखो आर एक्स, तो एफ आर एक्स मालूम है, एफ आर वाई मालूम है, टेन थीटा निकाल लोगे, F R Y by F R X, तो तुमने निकाल लिया tan theta equal to F R Y by F R X, that is Q sine C minus R sine B by P minus Q cos C minus R cos B. इसी तरीके से आप निकाल लोगे टेन थीटा डैश कितना होगा, F R Y dash by F R X dash, तो वो इतना आ जाएगा, ओके। बट कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ है कि tan theta equal to tan theta dash, मतलब कि R equal to R dash दिया हुआ है, क्लियर है। तो ये तभी होगा जब क्या होगा, tan theta equal to tan theta dash, clear है। तो दैट्स हमने क्या किया, दोनों को बराबर कर दिया, बराबर करके हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर दिया, सॉल्व करोगे, ठीक है, तो आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, you will get this result. Solve करके सिंप्लीफाई कीजिएगा तो आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा, क्लियर है। तो this will be your answer, okay, ये आपका आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, क्वेश्चन है कि find the forces which may be omitted in forming the equation of virtual work, मतलब वर्चुअल वर्क के दौरान हम कौन कौन से फोर्स को ओमिट कर सकते हैं, ठीक है जी। तो देखो वर्चुअल वर्क जो है उसमें ये सब फोर्स को ओमिट कर सकते हैं। कौन कौन सा फोर्स है देखो यहाँ पे लिखा हुआ है। पहला फोर्स कौन सा फोर्स है, पहला फोर्स है टेंशन फोर्स, ठीक है। तो टेंशन फोर्स को हम क्या कर सकते हैं, ओमिट कर सकते हैं in calculation of virtual force, clear है।
इसके अलावा हम ओमिट कर सकते हैं reaction of any smooth surface. Reaction क्या होता है, देखो जैसे मान लो कि एक सरफेस है, ठीक है, यहाँ पे एक ब्लॉक रखा हुआ है, ब्लॉक के ऊपर क्या होगा, ब्लॉक के ऊपर एक नॉर्मल फोर्स लग रहा है, ठीक है, और नीचे लग रहा है एम जी फोर्स। तो एम जी क्या है, एम जी और एक्शन फोर्स, और नॉर्मल क्या है तुम्हारा रिएक्शन फोर्स है। तो इस फोर्स को भी हम इग्नोर कर सकते हैं। रिएक्शन फोर्स को हम एन से लिखते हैं या आर से लिखते हैं, दोनों सेम है, ठीक है। तो नॉर्मल फोर्स को ही हम रिएक्शन फोर्स बोलते हैं, क्लियर है। ओके, थर्ड जो है reaction of any point of contact with a fix surface on which the body rolls without sliding. मान लो कि क्या कहते हैं, एक सरफेस है, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे v equal to R omega है, कितना है, हर एक पॉइंट का जो वेलोसिटी है, ठीक है, ये आपने पढ़ा होगा रोटेशनल मैकेनिक्स में। तो जब v equal to R omega है हर एक पॉइंट के लिए, ठीक है, इसको बोलते हैं it is condition of rolls without slipping, ठीक है, रोलिंग विदाउट स्लाइडिंग, ठीक है, रोलिंग विदाउट स्लाइडिंग, समझ में आ रहा है, स्लाइडिंग, ओके, ये कंडीशन होता है v equal to R omega, okay. तो इस केस में जो रिएक्शन फोर्स लगेगा, whatever be the reaction force, मान लो इस पॉइंट पे रिएक्शन फोर्स ये लग रहा है, ठीक है, तो इस फोर्स को हम इग्नोर कर देंगे, ठीक है, इस फोर्स को हम इग्नोर कर देंगे। और चौथा है कि reaction between any two body of material system considered, ठीक है, कंसिडर्ड। जैसे मान लो कि दो बॉडी है, ठीक है, और ये बॉडी आपस में कॉन्टेक्ट में है, तो क्या होगा, ये बॉडी इस पर फोर्स लगाएगा और ये बॉडी इस पर फोर्स लगाएगा, तो यानी ये दोनों क्या है, ये दोनों आपस में रिएक्शन फोर्स है, तो इस फोर्स को भी हम क्या करेंगे, इग्नोर कर देंगे while calculating virtual work done, ठीक है, वर्चुअल वर्क डन। तो दोबारा देख लो कौन कौन से फोर्स को ओमिट करेंगे। अच्छा, एक फोर्स और है, reaction at a fix point और at a fix axis of rotation, ठीक है। जैसे मान लो एक्स, मान लो कि क्या कहते हैं, कोई भी बॉडी है, ठीक है, और वो रोटेट कर रहा है, ठीक है भाई, रोटेशन, रोटेशन हो रहा है, तो रोटेशन जो हो रहा है उसमें क्या है कि ये जो एक्सिस है तुम्हारा फिक्स है, ठीक है, ये एक्सिस तुम्हारा क्या है, फिक्स है, ठीक है, फिक्स है। तो रिएक्शन ऑफ फिक्स पॉइंट और फिक्स एक्सिस ऑफ रोटेशन, ठीक है, तो इस पर्टिकुलर, ठीक है, पर्टिकुलर सरफेस का जो भी मतलब आपको क्या कहते हैं रिएक्शन फोर्स होगा, ठीक है, रिएक्शन फोर्स होगा, उसको भी आप इग्नोर कर दोगे। तो इन जनरल क्या है कि any kind of reaction force can be ignored while calculating virtual work done, ठीक है, virtual work done, okay, work done. अगला प्रश्न क्या था, देखिए प्रश्न ये था कि two equal uniform rod A B and A C, दो रॉड है, ठीक है, पहला रॉड है ए बी और दूसरा है ए सी, ठीक है, तो एक रॉड है ए बी और एक रॉड है ए सी, ठीक है, देर आर टू रॉड और दोनों क्या है, इक्वल है, ठीक है, दोनों इक्वल है, okay. Each of length two B, और दोनों का लेंथ कितना है, दोनों का लेंथ है टू बी, तो दोनों का लेंथ भी दिया हुआ है टू बी, ठीक है, two B, okay. Are joined at A, okay, are joined at A, तो ठीक है, यहाँ देखो यहाँ ज्वाइंट है ये, ए पॉइंट से क्या है, ज्वाइंट है ये, okay. And rest on a smooth vertical circle of radius A, और ये दोनों जो है एक स्मूथ वर्टिकल सर्कल जिसका रेडियस कितना है, रेडियस ए, इसके ऊपर ये लाई करता है, ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। तो सो दैट if to नहीं होगा, थीटा उठा होगा, ठीक है, be the angle between them then B sine theta Q, sine cube theta होगा ये, ठीक है, ओके, साइन क्यू थीटा होगा, ये मिस्टेक है थोड़ा सा, बी साइन क्यूब थीटा बराबर आपको प्रूव करना है ए कॉस थीटा, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। क्लियर है? कैसे करोगे देखो, कैसे करोगे। हमने मान लिया कि D and E B mid point of A B and A C, मतलब ये जो आपको रॉड दिख रहा था, ठीक है, पहला रॉड क्या था, ए बी था। I am changing the colour so that ज़्यादा क्लियर होगा आपका। तो ये ए बी रॉड था और ये क्या था, ए सी रॉड था, ठीक है भाई, ए सी रॉड था। तो दोनों के बीच का जो मिड पॉइंट है उसको हमने मान लिया डी और ई, तो ये लेंथ कितना हो जाएगा ए और ये लेंथ कितना हो जाएगा ए, क्लियर है, ठीक है। सॉरी बी, बी दिया हुआ है, कितना टू बी लेंथ दिया हुआ है, डी और बी, ठीक है, बी और बी। तो if D and E B mid point of A B and A C respectively, तो इस केस में क्या होगा, ए डी का जो वैल्यू होगा, ठीक है, ए डी का वैल्यू हाफ ए बी होगा, ठीक है, तो हाफ ए मतलब बी, और ऐसे ही ए ई का वैल्यू कितना होगा, हाफ ए सी होगा, ठीक है, तो यानी कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा, आ रहा समझ में। और जी को हमने मान लिया सेंट्रोइड, मतलब जी हमने मान लिया सेंटर ऑफ मास, तो जी को हमने मान लिया सेंटर ऑफ मास, तो सेंटर ऑफ मास में कितना फोर्स लगता है, ठीक है, वेट लगता है, ठीक है। तो यदि इस रॉड का वेट डब्लू है और इसका वेट डब्लू है तो नेट फोर्स कितना होगा, टू डब्लू। तो सेंट्रॉइड पे फोर्स कितना लग रहा है, टू डब्लू लग रहा है, ठीक है, सेंटर के ऊपर टू डब्लू, ओके, तो टू डब्लू फोर्स यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। अब आपने आगे क्या किया, तो वर्चुअल वर्क डन हम कैसे निकालते हैं, वर्चुअल वर्क डन निकालने के लिए क्या करते हैं, मान लो कि थीटा कुछ एंगल है, ठीक है, तो थीटा एंगल को हम थोड़ा सा और टर्न करेंगे, उसको हम ले जाएंगे थीटा प्लस डी थीटा पे। जैसे मान लो कि कोई रॉड है, ठीक है, और ये थीटा एंगल बना रहा है, ठीक है, इसको फर्दर हम थोड़ा सा रिमूव डिस्प्लेस करेंगे डी थीटा एंगल के लिए। तो इस डी थीटा के लिए जो वर्क डन कैलकुलेट करेंगे वो कितना होगा, वो होगा minus two W delta O G, ठीक है, डेल्टा इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, डेल्टा एक्स। तो एक्स क्या है, एक्स आपका डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये जो आपको ओ जी दिख रहा है, ओ जी, ओ जी क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, क्लियर है, क्लियर है। तो ये कितना हो गया, तो D D W equal to minus two W, two W, ठीक है, डेल्टा ओ जी, और डी डब्ल्यू जीरो है तो two W, two W delta O G. अब डेल्टा ओ जी का वैल्यू निकाल लीजिए, तो पहले ओ जी का वैल्यू हम निकाल लेते हैं, ठीक है जी, तो ओ जी का वैल्यू हम निकाल लेते हैं, तो कैसे निकाल लेंगे, तो देखो तुम जानते हो कि ओ ए बराबर है ओ जी प्लस जी ए। देखो यहाँ पे डायग्राम को, ओ ए बराबर है, ओ ए बराबर कहाँ गया ओ ए, ओ ए, तो ओ ए कितना होगा, ओ ए होगा ओ जी प्लस जी ए। तो देखो ओ जी प्लस जी ए, तो यहाँ से ओ जी कितना हो जाएगा, ओ जी हो जाएगा तुम्हारा ओ ए माइनस जी ए, ठीक है। और ओ ए कितना होगा, तो निकाल लो ओ ए। देखो यहाँ पे ये है ओ, ये है ए, ये है जी, ये है थीटा, ये है बी, ठीक है, बी। तो यहाँ निकालो कॉसेक थीटा कितना होगा, if you will find out cosec theta, तो कॉसेक थीटा कितना होता है, एच बाई पी, ठीक है, एच बाई पी। तो देखो थीटा के लिए, सॉरी नाइन्टी के लिए ये हो गया एच, ठीक है, बाई पी कितना हो गया, पी हो गया तुम्हारा दिस वन ओ जी। तो ओ जी कितना हो गया, ओ जी हो गया तुम्हारा एक मिनट ठहरो ठहरो, कॉसेक थीटा हो गया ओ ए, अच्छा क्या निकालना है, ओ ए निकालना है, हाँ ठीक है कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। क्या निकालना है, ओ ए निकालना है तुम्हें, तुम्हें ओ ए निकालना है, I am sorry, ठीक है, ओ ए निकालना है। तो देखो ओ ए निकालना है तुम्हें, दिस वन, ठीक है, ओ ए निकालना है तो ये हो गया ओ ए, ठीक है, और ओ जी जो ओ जी है, ठीक है, ओ जी ये तुम्हारा बी दिया हुआ है, ओ जी कितना है बी, तो ओ ए कितना होगा बी कॉसेक थीटा, तो ये बी कॉसेक थीटा हो गया। ऐसे ही जी ए निकाल लो, बी कॉस थीटा होगा। In triangle A G D, ठीक है, ट्रायंगल ए जी डी, कहाँ गया A G D, triangle A G D, ठीक है, देखो यहाँ पे ट्रायंगल ए जी डी, ठीक है, ये ट्रायंगल है ए जी डी, ए जी डी, ठीक है, ट्रायंगल ए जी डी, ये एंगल कितना है थीटा और ये है बी, तो ये है थीटा और ये है बी, ये है बी, ठीक है, बी। तो बताओ कॉस थीटा कितना होगा, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा कितना हो जाएगा, बेस कितना है, बेस है ए जी और हाइपोटेनस कितना है बी, ठीक है, तो ए जी कितना हो गया B cos theta. In triangle A O L, ठीक है, ट्रायंगल ए ओ एल, ठीक है जी, तो देखो ट्रायंगल ए ओ एल, ठीक है, एल, ठीक है, ए ओ एल, तो ट्रायंगल ए ओ एल, ठीक है, ए ओ एल, यहाँ पे ये एंगल तुम्हारा थीटा है, ठीक है, ये एंगल कितना 90 डिग्री है, क्योंकि ये तुम्हारा रेडियस है और ये टेंजेंट है, ठीक है, तो 90 डिग्री हो गया, क्लियर है। तो बताओ साइन थीटा कितना होगा, तो 90 के सामने वाला हो गया हाइपोटेनस, ठीक है, हाइपोटेनस, ये हो गया ओ ए, थीटा के सामने क्या है ए, ठीक है, तो ए बाई ओ ए, तो यहाँ से ओ ए कितना हो जाएगा बताओ, ए बाई कॉस थीटा मतलब साइन थीटा, ठीक है, ए बाई साइन थीटा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा ए कॉस थीटा। तो सारा पैरामीटर मैंने निकाल लिया, ठीक है, निकाल लिया। तो बताओ ओ जी कितना हो जाएगा, ओके, तो ओ जी हो गया minus two W delta into O G, O G तुम निकाले हो B cos theta minus B cos theta. तो देखो वेट तो कभी भी जीरो हो नहीं सकता, क्लियर है, तो टू डब्ल्यू जीरो होगा नहीं, तो हमने क्या किया, ये जो है इसको जीरो कर दिया, तो del A cosec theta minus B cos theta equal to zero, ठीक है। अब बताओ डेल कॉसेक थीटा कितना होगा, कॉसेक थीटा कॉट थीटा, और डेल कॉस थीटा कितना होगा माइनस साइन थीटा, ठीक है, d theta equal to zero. अब डी थीटा जीरो करोगे तो वर्चुअल वर्क जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो तुम डी थीटा को जीरो कर नहीं सकते हो, ओके, मतलब वर्चुअल वर्क को डिफाइन करने के लिए कंडीशन है कि d theta should be not be zero, okay, तो क्या होगा, ये ब्रैकेट जीरो हो जाएगा, तो दिस शुड बी जीरो, तो ये तुम्हारा जीरो हो गया, इसको सिंप्लीफाई कर लो, सिंप्लीफाई करने पे आ जाएगा B sine cube theta equal to A cos theta, ये आपको प्रूव करना था। Derive the equation of common catenary in the form of इतना, ये हमने 2018 वाले पेपर में करवा दिया है, वहाँ पे आप देख रहे हैं इसका सॉल्यूशन, ठीक है, 2018 वाले पेपर में हमने इसको करवा दिया था, तो वहाँ इसका सॉल्यूशन आप देख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन थर्ड है कि if A and B be angle which a string of length L, ठीक है, length L Makes with vertical at the point of support, ठीक है, at the point of support. तो आपको शो करना है कि height of one point above the other is L cos half alpha plus beta और cos one by two beta minus alpha, ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। तो एक पॉइंट के ऊपर जो हाइट है उसको क्या करना है, उसको इतना प्रूव करना है। क्या करोगे देखो, ये कैटनरी का क्वेश्चन है, कैसा क्वेश्चन है, कैटनरी का क्वेश्चन है, ठीक है, it is question of catenary, ठीक है, कैटनरी। देखो कैटनरी का कॉन्सेप्ट हमने बताया है दो हज़ार अठारह वाले पेपर, वहाँ पे देख लीजिए जाकर, जहाँ पर हमने प्रूव किया था इस वाले फार्मूला को, तो वो उसका बेसिक कॉन्सेप्ट है, y equal to cos h x by c, clear है, because it will take time, ठीक है। तो आप वहाँ पे इसका सोल्यूशन देख लें कि कैटनरी का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है, यहाँ पे डायरेक्टली हम कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो we are just seeing the application part. तो कैटनरी सिंपली क्या होता है ना, एक चेन टाइप का पार्ट होता है, उसको बोलते हैं कैटनरी, ठीक है। तो कोई चेन को बोलते हैं कैटनरी, ओके, कैटनरी। और कैटनरी में क्या होता है कि इसके मोशन को डील करने के लिए यहाँ पे कोई भी एक हम पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है। ये कोई पॉइंट हमने पी ले लिया और इस पॉइंट से हम क्या करते हैं, तो देखो यहाँ हमने ए पॉइंट लिया और जो ए पॉइंट है, ए पॉइंट से हमने एक लाइन को ड्रॉ किया और एक पॉइंट हमने यहाँ पे दूसरा लिया, ये बी पॉइंट, ठीक है। और यहाँ से एक पॉइंट को दो टेंजेंट को हमने अलग अलग ड्रॉ किया यहाँ पे, ठीक है, कैटनरी के अंदर, क्लियर है। हमने मान लिया कि पहला वाला जो पॉइंट है वो अल्फा एंगल बनाता है, सेकंड पॉइंट बीटा एंगल बनाता है, ऐसा हमने मान लिया, ठीक है। ये देखो ये बीटा एंगल बनाता है, ये पॉइंट, ठीक है, बीटा एंगल बनाता है। ये जो है कैटनरी का लोएस्ट पॉइंट होता है, देखो जैसे चेन है तो चेन का लोएस्ट पॉइंट क्या होगा, ये होगा, तो ये कैटनरी का लोएस्ट पॉइंट होता है, ठीक है। ये तुम्हारा एक्स एक्सिस है और ये आपका वाई एक्सिस है, ठीक है, वाई एक्सिस है। और ये जो आपको वाई एक्स और वाई का जो ओरिजिन है, ठीक है, और कैटनरी का जो लोएस्ट पॉइंट है, इसके बीच का बीच का डिस्टेंस सी होता है। ये क्लियर है, ये कंडीशन होता है। तो हमने क्या किया, हमने ए और बी दो अलग अलग पॉइंट ले लिया कैटनरी के ऊपर। जैसे मान लो कि हमने यहाँ पे से पी पॉइंट लिया था, ऐसे यहाँ पे हमने क्यू पॉइंट ले लिया, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ए और बी दो अलग अलग पॉइंट लिया। तो let A and B be different point that makes angle alpha and beta, ठीक है। ये अल्फा बीटा एंगल बनाता है और ए का जो कोऑर्डिनेट है वो एक्स वन वाई वन है और बी का कोऑर्डिनेट कितना है, एक्स टू वाई टू है, ठीक है, वाई टू है। तो कैटनरी का इक्वेशन होता है, ठीक है। तो कैटनरी इक्वेशन से आप जानते हो कि जो सी ए की जो वैल्यू है, ठीक है, ये आपको सी ए दिख रहा है, ठीक है, कहाँ पे सी ए दिखाओ, ठीक है, सी ए, सी ए, ठीक है, सी, ये जो सी ए है दिस पार्ट, क्लियर है, सी ए। तो सी ए बराबर होगा C tan ninety minus alpha equal to C cot alpha, ठीक है। और ऐसे सी बी कितना होगा, ये फॉर्मूला होता है, स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है, समझ रहे हैं बात को। ऐसे सी बी कितना होगा, सी बी, सी बी, ठीक है, तो सी ए हो गया, ओके। और ये पॉइंट बी पॉइंट है, तो C B point, C B, ठीक है, तो सी बी ऐसे हो गया आपका C tan ninety minus beta मतलब सी कॉट बीटा, ये क्लियर है। तो हमने क्या किया, स्टैंडर्ड रिजल्ट के अंदर जो ये जो स्टैंडर्ड रिजल्ट था C tan ninety minus alpha, ठीक है, ओके, यहाँ हमने अल्फा बीटा का वैल्यू पुट किया, ठीक है। तो चूंकि पॉइंट ए के लिए जो वैल्यू है वो अल्फा है, तो सी ए कितना हो गया, सी कॉट अल्फा, और ऐसे सी बी कितना हो गया, C cot beta, C cot beta, okay, beta.
अब ये जो एल लेंथ होगा वो होगा arc C A minus arc C B, ठीक है। जो एल लेंथ है, एल लेंथ वो है arc C A minus C B, ठीक है। तो देखो आर्क सी ए मतलब ये पूरा का पूरा लेंथ, और वहाँ से हम जब सी बी को माइनस करेंगे, ठीक है, माइनस करेंगे, ओके, तो ये जो लेंथ आपको दिख रहा है इसको हम बोलेंगे लेंथ एल, ठीक है, ये लेंथ आपका एल है। तो <clears throat> ये हो गया आपका C cot beta minus C cot alpha, इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, सिंप्लीफाई करने पे आ गया C sine alpha minus beta by sine alpha sine beta, clear है। अब एक और इक्वेशन है उसको हम यूज करेंगे, इक्वेशन है y equal to C sec psi, ठीक है, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन, ये भी कैटनरी का है। तो <coughs> पॉइंट ए के लिए साई की वैल्यू 90 माइनस अल्फा है, ठीक है, इस वैल्यू को हमने सेट कर दिया यहाँ पे, तो ये आ गया सी कॉसेक अल्फा। ऐसे ही पॉइंट बी के लिए साई की जो वैल्यू है वो 90 माइनस बीटा है, ठीक है, तो ये आ गया C cot C cosec beta. अब हाइट एच कितना होगा, Y one minus Y two होगा, ठीक है, तो वाई वन हमको मालूम है, वाई टू हमको मालूम है, मालूम है ना कितना, देखो वाई वन कितना है, वाई वन है सी कॉसेक बीटा और वाई टू है सी कॉसेक अल्फा, जो भी है, ठीक है, इस वैल्यू को पुट कर दो यहाँ पर। फिर इसको फर्दर सिंप्लीफाई कीजिए, सिंप्लीफाई करने पे जो है ये वैल्यू आपको आ जाएगा C sine beta minus sine alpha by sine alpha sine beta, okay. तो इसको हमने के मान लिया है, ठीक है, क्या मान लिया है, के मान लिया है, ठीक है। तो एल बाई के का जो रेशियो होगा, ठीक है, वो कितना होगा, वो इतना हो जाएगा, ठीक है। देखो एल हमने निकाला था पहले, ठीक है, हमने पहले एल निकाला हुआ था, ये एल, ठीक है, तो एल और के का जो रेशियो है वो लगभग कितना आ जाएगा, वो लगभग इतना आ जाएगा, ठीक है, ओके। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो सॉल्व करने पे फाइनली जो है ये आपको आ जाएगा, ठीक है, एल बाई के आ जाएगा cos one by two alpha plus beta by cos half beta minus alpha, तो यहाँ से के की वैल्यू आ जाएगी L cos half alpha plus beta by cos half beta minus alpha. Good. चौथा क्वेश्चन क्या है देखिए, चौथा क्वेश्चन है कि establish the energy test for stability, ठीक है, स्टेबिलिटी। देखो इसको पहले से इसे कॉन्सेप्ट को जरा समझो पहले कि स्टेबिलिटी को हम टेस्ट कैसे करते हैं। देखो जैसे मान लो कि ये एक आ, कुछ पैराबोला टाइप से कुछ है, ठीक है, या मान लो ऐसा कोई कुछ बॉल दिया हुआ, बॉल समझते हैं ना, बॉल जिसमें हम लोग सूप वगैरह पीते हैं, बॉल, ठीक है, कटोरा, ऐसा कोई कटोरा है, ठीक है, कटोरा। अब कोई पार्टिकल जब यहाँ पे रहेगा, इस पॉइंट पे रहेगा, ठीक है, इस पॉइंट पे रहेगा, ठीक है, तो पार्टिकल के पास क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी होगा। तो पार्टिकल के पास पोटेंशियल एनर्जी होगा एम जी एच, आ रहा समझ में, एम जी एच, क्लियर है। अब देखो जब ये पार्टिकल क्या होगा, यहाँ से नीचे की तरफ आएगा, ठीक है, नीचे की तरफ आएगा, तो नीचे की तरफ आएगा तो क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी इसका बढ़ेगा, ठीक है, और पोटेंशियल क्या होगा, घटेगा, चूंकि एच क्या हो रहा है, घट रहा है, ठीक है, घट रहा है। तो जैसे ही पार्टिकल इस पॉइंट पे आएगा, इस पॉइंट पे, तो इस पॉइंट पे आने के बाद पार्टिकल क्या होगा, इस पॉइंट पे मैक्सिमम वेलोसिटी से पास करेगा, क्लियर है। तो इस पॉइंट पे जैसे ही पार्टिकल आएगा तो इसका वेलोसिटी क्या होगा, मैक्सिमम होगा, चूंकि नीचे से पार्टिकल स्लाइड कर रहा है, नीचे आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, पूरा का पूरा जो पोटेंशियल एनर्जी पार्टिकल का था एम जी एच, ठीक है, वो वो अल्टीमेटली कन्वर्ट हो गया काइनेटिक एनर्जी में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका पोटेंशियल एनर्जी हो गया मैक्सिमम।
बट यहाँ पार्टिकल रेस्ट में है तो काइनेटिक क्या हो गया, जीरो। यहाँ पे पोटेंशियल हो गया जीरो, ठीक है, जबकि काइनेटिक क्या हो गया, मैक्सिमम। और जैसे ये पार्टिकल वापस यहाँ पे जाएगा तो दोबारा फिर क्या होगा, कुछ देर के लिए रुक जाएगा मोमेंटरली, फिर क्या होगा, पोटेंशियल इसका मैक्सिमम हो जाएगा, काइनेटिक क्या होगा, जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे हम दो ट्रेंड को देख रहे हैं, ठीक है, क्या क्या हम ट्रेंड देख रहे हैं, देखो देखो पहला ट्रेंड हम देख रहे हैं कि जब ये बॉल से नीचे की तरफ आता है, कहाँ आता है, नीचे की तरफ आता है, ठीक है, तो इस केस में क्या हो रहा है कि काइनेटिक एनर्जी इसका बढ़ रहा है, ठीक है, बट पोटेंशियल एनर्जी क्या हो रहा है, घट रहा है। तो एक केस तो ये हो गया। तो एक केस में क्या हुआ, एक सिचुएशन में क्या हुआ कि काइनेटिक इज इंक्रीजिंग, पहले वाले केस में काइनेटिक क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, पोटेंशियल क्या हो रहा है, पोटेंशियल इज डिक्रीजिंग। बट इस वाले केस में क्या होगा कि जब ये बॉल ऊपर की तरफ जाएगा तो kinetic is decreasing, potential is increasing, ठीक है, इंक्रीजिंग। तो सेकंड वाले सिचुएशन में क्या हो रहा है कि काइनेटिक जो है, काइनेटिक वो डिक्रीज हो रहा है, पोटेंशियल क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और इस वाले पॉइंट पे क्या है, इस वाले पॉइंट पे काइनेटिक क्या है, इसका मैक्सिमम है, ठीक है। तो यही तीन पॉइंट को हमें टेस्ट करना है, ठीक है, इसी को बोलते हैं एनर्जी स्टेबिलिटी टेस्ट, ये हम आगे देखेंगे, चीज को हम आगे देखेंगे। मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बताया इसका, इसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बताया। तो establish the energy test for stability, ठीक है, स्टेबिलिटी ये हम 2018 वाले पेपर में कर चुके हैं, आप 18 वाला पेपर जाकर देख लीजिए, मैंने आपको समझाया है, ठीक है, उसी को एनर्जी टेस्ट बोलते हैं, ये 18 वाले पेपर में हमने कर लिया, ठीक है। अब क्वेश्चन यह है कि अ सॉलिड फ्रक्टम, एक सॉलिड फ्रक्टम है जिसका फ्रक्टम ऑफ पैराबोलाइड, ठीक है, okay, paraboloid of revolution of height h and latus rectum 4a rest with its vertex on the vertex of paraboloid of revolution, ठीक है, मतलब एक पैराबोलाइड के ऊपर अदर पैराबोलाइड है, ठीक है, तो पहले वाले का जो लेटस रेक्टम फोर ए दिया है और सेकंड वाले का लेटस रेक्टम कितना है, फोर बी है, ये कंडीशन दिया हुआ है। तो आपको शो करना है कि इक्विलिब्रियम स्टेबल तभी होगा जब h less than three A B by A B होगा, ठीक है, three A B by A B होगा। ओके, तो हमने मान लिया कि जो जी है, जी ये ग्रेविटी, सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, ठीक है, अपर बॉडी का, मतलब अपर पैराबोला का, और इक्वेशन ऑफ पैराबोला आप जानते हो कि y square equal to four x होता है, ये जानते हो आप। तो और सेंटर ऑफ मास पैराबोला का होता है टू बाई थ्री एच, ठीक है, ये सेंटर ऑफ मास होता है पैराबोला का, ठीक है। तो रोवर को हमने मान लिया radius of curvature of parabola y square equal to four x, तो y square equal to four x चुकी है, ठीक है। इसको डिफ्रेंशिएट करो क्या होगा, two y d y by d x equal to four a, ठीक है, d x by d x, ठीक है, तो d y by d x क्या आ जाएगा, टू ए बाई वाई, तो ये आ जाएगा two a, okay, by one by y, ठीक है, वन बाई वाई, ओके। तो देखो वाई कितना होगा, वाई होगा under root four a x, कितना होगा, देखो वाई स्क्वायर तुम्हारा कितना है?
फोर ए एक्स, तो वाई कितना होगा बताओ, two root a root x होगा ना। यहाँ पुट कर दो वाई का वैल्यू, ठीक है, तो two root a root x, ठीक है, टू टू कैंसिल आउट हो गया। अब ए बाई रूट ए भी कैंसिल हो जाएगा, तो root a by root x ये वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। किसका वैल्यू आ जाएगा, ये d y by d x का वैल्यू आ जाएगा, d y by d x का वैल्यू आ जाएगा। ऐसे ही d two y by d x two निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा root a minus one by two x का power minus three by two. अब देखो ये फॉर्मूला होता है रेडियस ऑफ कर्वेचर का, ठीक है। क्या फॉर्मूला होता है, one plus d y by d x का whole square by d two y by d x two, ठीक है। ऑलरेडी हमने d y by d x निकाला हुआ है और d two y by d x two भी निकाला हुआ है। इस वैल्यू को पुट करो, पुट करके सिंप्लीफाई करो, ये आ जाएगा इतना, ठीक है। तो यदि हम x equal to zero set करेंगे तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा, तो ये वैल्यू आपका टू ए हो जाएगा at x equal to zero, okay. Similarly जो अदर जो है, अदर जो पैराबोला है उसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो रूट वो टू बी है, ठीक है। और सेंटर ऑफ मास कितना होता है, टू बाई थ्री एच होता है, ठीक है, पैराबोला के लिए। तो कंडीशन होता है, ठीक है, फॉर स्टेबल इक्विलिब्रियम कंडीशन ये होता है कि one by h should be greater than one by r plus one by r, clear है। और एच कितना निकाले हो, एच निकाले हो आप टू बाई थ्री एच, तो यहाँ से एच का वैल्यू निकाल लीजिए, कितना होगा बताइए। ये जो एच है, एच कितना होगा, थ्री एच बाई टू या थ्री बाई टू एच, ठीक है, थ्री बाई टू एच, ओके। तो देखो one by h is greater than one by r plus one by r, ये कंडीशन होता है, ठीक है, कंडीशन होता है, ओके। तो ये जो आर है, आर ये कुछ नहीं है, रो वन और रो टू है, ठीक है। तो रो वन रो टू है, ओके। रो वन हमने कितना निकाला है, रो वन हमने निकाला है वन बाई टू है, रो टू कितना निकाला है, वन बाई टू भी निकाला है, क्लियर है। तो three by h is greater than one by a one by b, यानी जो भी इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से एच बाई थ्री इतना आ गया, तो h greater than sorry h less than three a b by a b, ये आपको प्रूव करना था, ठीक है। तो एक पैराबोलाइड के ऊपर अलग पैराबोलाइड था, ठीक है, दोनों का लैटस को मालूम था। तो पहले हमने क्या किया, पहले निकाला रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है, फिर हमने स्टैंडर्ड कंडीशन को अप्लाई कर दिया कि what is the condition for static equilibrium, ठीक है, वहाँ से आपका आंसर आ गया, ओके। 2022 के क्वेश्चन को जो है हम अगले क्लास में डिस्कस करेंगे, ओके। तो थैंक यू एवरीवन।